हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो आज हम rawa dhokla बना रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने दो कप रवा ले लिया है, जिसे हम सूजी भी कहते हैं, इस तरह से। और उसी कप से हम यहाँ पर दही ले लेंगे। ये अच्छा दही है फ्रेंड्स, खट्टा नहीं है। दो कप दही ले लेंगे इस तरह से। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और उसी कप से हमें पानी भी लेना है। तो पहले हम एक कप पानी डालेंगे, फिर इसे मिक्स करके देखेंगे। और यहाँ पे मैं आधा कप पानी और डाल रही हूँ। अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। अगर आपको वाइट ढोकला ही पसंद है तो आप नहीं डालिए। तो यहाँ पर अब इसे ढककर दस मिनट के लिए रख देंगे। अब यहाँ पर हम इसे कुक करने की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं इडली कुकर ले लिया है, उसमें पानी डाल दिया है एक गिलास। और यहाँ पे मैं छोटा सा नींबू का टुकड़ा डाल रही हूँ। मैं ये डालती हूँ हमेशा, जिससे ये काला नहीं पड़ता फ्रेंड्स। ये ये एक ट्रिक है। और यहाँ पे जो सांचे हैं जिसमें हम ढोकला बनाएंगे उसको एक चम्मच ऑयल डाल के ग्रीस कर लेंगे, इस तरह से चिकना कर लेंगे। तो यहाँ पे दस मिनट हो चुके हैं। अब हम ये बैटर देख लेते हैं। तो ये थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है। तो यहाँ पे मैंने दो से तीन चम्मच पानी में और डालूँगी बाद में। अभी मैं यहाँ पे हरी मिर्च डाल रही हूँ। दो से तीन हरी मिर्च ली है मैंने और धनिया ले लिया है, हरा धनिया, ये डाल के मिक्स कर देंगे इस तरह से। तो यहाँ पे ये पानी में और डाल रही हूँ थोड़ा सा, दो से तीन चम्मच। और यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे फ्रेंड्स इस तरह से। अब यहाँ पे मैंने नींबू का रस ले लिया है। मैं यहाँ पे आधा नींबू का रस डाल रही हूँ। और एक पाउच, एक शैशे इनो का ले लिया है। तो मैं ये पूरा इसमें डाल दूँगी। अब इसे धीरे धीरे हम मिक्स करेंगे, धीरे से इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे इस तरह से। और ज़्यादा टाइम इंगेज ना करते हुए अब हम इस बैटर को कुक करने के लिए रख देंगे। तो जो प्लेट हमने ग्रीस करके रखी हुई थी ऑयल से, उसमें इसको डाल देंगे इस तरह से। <clears throat> यहाँ पे कुकर में मैंने रख दिया है इसे। अब इसे ढककर दस से दस से पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे। तो इस तरह से ये कुक हो जाएगा। तो पंद्रह मिनट हो चुके हैं फ्रेंड्स। और यहाँ पे हम इसे चेक कर लेंगे इस तरह से। तो नाइफ़ क्लीन है यहाँ पे। तो ये बन चुका है। दो से तीन चम्मच ऑयल ले लिया है, रिफाइंड ऑयल लिया है। उसमें हम ये मस्टर्ड डाल देंगे, राई डाल देंगे। और उसमें करी पत्ता और दो मिर्ची बीच में से काट कर मैंने रख ली थी, वो डाल दी हैं।
तो ये तड़का हमने तैयार कर लिया है। अब जो ढोकला है वो थोड़ा थोड़ा ठंडा हो गया है तो उसे हम इस तरह से कट कर लेंगे पहले। जो इसका हम कट करते हैं इस तरह से कट करके फिर जो हमने तड़का तैयार किया है उसे हम इसके ऊपर फैला देंगे इस तरह से। आप चाहें तो ढोकले को कढ़ाई में भी डाल करके उसे हम अच्छे से मिक्स कर सकते हैं। तो ये बहुत ही स्पॉन्जी और टेस्टी बन के तैयार हुआ है फ्रेंड्स। और आपको कैसा लगा ये dhokla recipe बताइएगा। Thanks for watching.